दोस्तों, हम सभी से जानते हैं कि भारत एक ऐसा देश है जहां पे कई सारी तरीके की भाषा बोली जाती है। यानी अगर मैं एक शॉर्ट टर्म में कहूं तो ये मल्टीलिंगुअल क्या नेशन है। अब यहीं पे आज हम क्या पढ़ने वाले, कुछ फोर फैमिलीज जो है लैंग्वेजेस की जो एग्जिस्ट करती है इंडिया में, उसके बारे में हम क्या स्टडी करने वाले हैं दोस्तों। तो चलो ये करके क्या हम स्टडी करेंगे। अब जो कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया ने क्या किया, 22 मेजर लैंग्वेजेस क्या किए कंसिडर करती है, ठीक है। अब वहां पे अगर मैं टोटल बात करूं, जो टोटल लैंग्वेजेस 1652 क्या टोटल लैंग्वेजेस है या फिर डायलेक्ट्स है जो इंडिया में बोली जाती है, और उसमें से जो 350 लैंग्वेजेस है वो क्या मेजर लैंग्वेजेस भी क्या कंसिडर की जाती है इंडिया में। समझ में आ गया। अब आप बोलोगे सर इधर भी मेजर इधर भी मेजर, तो यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्या करती है, 22 मेजर लैंग्वेज कंसिडर करती है। यहाँ पे पूरा जो नेशन है 350 लैंग्वेजेस को क्या मेजर मेजर कंसिडर करता है। अब ये जो लैंग्वेजेस जो इंडिया में बोली जाती है ये चार फैमिली से बिलोंग करती है, ठीक है। कौन सी कौन सी चलो देखेंगे। अब सबसे पहले आता है Indo Aryan family of languages, ठीक है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैमिली आपके इंडियन लैंग्वेजेस की। ये सारे जो मेन मेन लैंग्वेज यानी प्रिंसिपल लैंग्वेजेस आपके नॉर्दर्न और वेस्टर्न के, नॉर्दर्न और वेस्टर्न, नॉर्दर्न और वेस्टर्न मतलब क्या हो गया, ये वाले पार्ट के और ये वाले पार्ट में क्या ये लैंग्वेजेस क्या बोली जाती है। अगर मैं बात करूं आपके हिंदी, मराठी, बंगाली, उर्दू, गुजराती, पंजाबी, सिंधी, कश्मीरी, उड़िया, कोंकणी, संस्कृत, पहाड़ी, राजस्थानी, बिहारी, असामीज और बहुत सारे जो लैंग्वेजेस है क्या बोला जाता है। अब यहाँ पे बात करूं तो ये जो लैंग्वेजेस है इंडिया की जो टोटल पॉपुलेशन, इंडिया की टोटल पॉपुलेशन में 72% जो लोग हैं इस तरह की भाषा का क्या उपयोग करते हैं यानी यूज करते हैं दोस्तों। समझ में आ गया। अब चलो आगे बढ़ते हैं। अब द्रविडियन फैमिली की ऑफ लैंग्वेज की अगर बात करूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा था, इंडो आर्यन था। अब यहाँ पे सेकंड इंपॉर्टेंट फैमिली जो है लैंग्वेज की वो द्रविडियन फैमिली की लैंग्वेज। ये बेसिकली इस तरह की लैंग्वेज जो है हमारे सदर्न रीजन जो होते हैं इंडिया के वहां पे बोली जाती है। इसमें क्या क्या आता है आपका, कन्नड़ा आता है, मलयालम आता है, फिर उसके बाद तमिल आता है, तेलुगु आता है, तुलु आता है, एसेट्रा बाकी सारी। अब 72% लोग क्या बोलते हैं, इंडो आर्यन लैंग्वेज बोलते हैं, और 25% लोग क्या बोलते हैं, 25% लोग द्रविडियन लैंग्वेजेस क्या बोलना पसंद करते हैं, द्रविडियन फैमिली लैंग्वेजेस क्या बोलते हैं दोस्तों। क्लियर हो गया। अब चलो आगे बढ़ेंगे। अब आगे अगर मैं बात करूं तो तीसरा है Sino Tibetan family of language, ठीक है। ये क्या north Bihar, north Bengal, north Assam, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट लैंग्वेज जो इस ग्रुप के है वो इंक्लूड करता है आपके सिक्किमीज, लद्दाखी, शेरपा, बोडो, नागा, मणिपुरी, मणिपुरी, त्रिपुरा यानी त्रिपुरी, और ऐसे बहुत सारे लैंग्वेजेस क्या यहाँ पे आते हैं। और इन्हें क्या, और ये क्या किए जाते हैं कि इंडो आर्यन लैंग्वेजेस क्या कंसिडर, ये इंडो आर्यन लैंग्वेज से भी क्या पुराने क्या कंसिडर किए जाते हैं। अगर आपको फिल the blanks आया या फिर ये आया क्या बोलते हैं state the sorry true और फॉल्स आया, तो अगर आपसे पूछा जाए कि Sino Tibetan language is considered to be the older than the Indo Aryan language, तो आपको क्या लिखना है, ट्रू लिखना है। क्लियर हो गया। फिर उसके बाद हम लोग बोलेंगे ऑस्ट्रिक लैंग्वेज। ऑस्ट्रिक लैंग्वेजेस क्या आप बिलोंग करते हैं, आपके ऑस्ट्रिया और एशियाटिक सब फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है, जो रिप्रेजेंट किए जाते हैं आपके मुंडा और कोल ग्रुप द्वारा, ठीक है। कहाँ पे बोला जाता है आपका सेंट्रल एरिया, सेंट्रल एरिया में, ईस्टर्न एरिया में और नॉर्थ ईस्टर्न जो इंडिया है उसमें बोला जाता है। अब ये लैंग्वेज है मोन खमेर ग्रुप द्वारा बोला जाता है, खासी और निकोबारिस। अब ये इंपॉर्टेंट लैंग्वेज है किसका, ऑस्ट्रिक ग्रुप का संथाली, ठीक है। फिर जो कि बोला जाता है पांच मिलियन सल्थन, संथल द्वारा, कितना पांच मिलियन, पांच मिलियन यानी पचास लाख संथल्स जो है उनके द्वारा बोला जाता है, लार्जेस्ट स्पोकन आदिवासी लैंग्वेज है। मुंडारी जो है वो आपके मिलियन ऑफ मुंडास द्वारा बोला जाता है, और ये दूसरा इंपॉर्टेंट लैंग्वेज क्या है इस ग्रुप का। अब जो मेजोरिटी है पॉपुलेशन की वो क्या बोलती है, हिंदी बोलती है, इकतालीस परसेंट लोग क्या हिंदी बोलते हैं। अब उसके बाद बंगाली बोलते हैं, फिर उसके बाद तेलुगु बोलते हैं और मराठी बोलते हैं। और यहाँ पे परसेंटेज मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, क्लियर हुआ। अब यहाँ पे अगर बात करूं तो हम सभी जानते हैं कि हमें ईयर 1947 में क्या हमें अंग्रेजों के से क्या मिली, आजादी मिली। अब कई सारे जो स्टेट्स है हमारे इंडिया में वो क्या हुए, लैंग्वेज के बेसिस पे क्या डिवाइड किए गए। जैसे मैं बात करूं महाराष्ट्र, महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य है जो लैंग्वेज के बेसिस पे डिवाइड हुआ था। वहीं अगर मैं बात करूं आपके गुजरात की अगर बात करूं, महाराष्ट्र और गुजरात पहले एक हुआ करते थे, फिर वो अलग हुए। फिर पंजाब की अगर मैं बात करूं तो पंजाब और आपका जो हरियाणा है वो क्या डिवाइड हुआ था दोस्तों, समझ में आया? देखो यही लिखा हुआ है, in India the states are formed mostly on the basis of language. Even after independence some states were created on the language basis. For example Punjab, फिर Punjab and Haryana, Maharashtra, Maharashtra and Gujarat. Clear हो गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए मेरे ख्याल से। अब जो ऑफिशियल लैंग्वेज है इंडिया का, ऑफिशियल लैंग्वेज जो इंडिया का वो हिंद, आ, हिंदी है, लेकिन यहाँ पे इंग्लिश जो है आपका एसोसिएट लैंग्वेज। आपको कभी पूछा जाए इंडिया, इंडिया का ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, हिंदी बोला करो, और इंग्लिश क्या है इसका एसोसिएट लैंग्वेज है। अब जो ऑफिशियल लैंग्वेज का बिल इंट्रोड्यूस किया गया था लोकसभा में ईयर 1963 में, अब जो बिल प्रोवाइड करता था कि जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो यूज की जाएगी किसके, हिंदी के एडिशन में, लेकिन हिंदी क्या रहेगी, एक ऑफिशियल लैंग्वेज रहेगी। इसी की वजह से 1965 में क्या किया था, एक प्रिंसिपल ऑफ जो हिंदी को क्या एक प्रिंसिपल ऑफिशियल लैंग्वेज क्या बनाया गया था इंडिया का, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं हिंदी एंटी हिंदी राइट चालू हो गया था। कहाँ पे आपके सदर्न इंडिया में और वेस्ट बंगाल में, कौन सी ईयर में, 1967 में हो गया था। एक anti Hindi agitation strong Tamil, वो, वो स्ट्रॉन्ग तमिलनाडु में था, और कहीं ना कहीं उसने क्या किया था, तमिलनाडु को, तमिलनाडु को क्या कर दिया था, कहीं ना कहीं पूरे देश से क्या अलग करके रख दिया था। इसकी वजह से 1968 में पार्लियामेंट ने क्या किया, एक जो ऑफिशियल अमेंडमेंट एक्ट पास किया 1968 में। इस एक्ट ने क्या किया, एक स्टैट्यूटरी गारंटी प्रोवाइड की नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स को कि जो इंग्लिश है वो रिप्लेस नहीं किया जाएगा हिंदी से किसी भी ऑफिशियल पर्पज में। मतलब जैसे ये लिखा हुआ है ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स ये ऑफिशियल नोट्स है आपके, तो ये आपकी किसमें लिखे, इंग्लिश में लिखी, हिंदी से रिप्लेस की गई नहीं, तो नो, जो नॉन हिंदी स्पीकिंग स्टेट्स है वो भी क्या इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है, unless and until the states are ready for the switch over. और यहाँ पे बोला गया कि तब तक रिप्लेस नहीं किया गया जब तक जो महाराष्ट्र है या फिर अगर मैं बात करूं जो गुजरात है या फिर और भी स्टेट से, अगर वो खुद क्या नहीं करती है, उसको रिप्लेस नहीं करना चाहती, तब तक वो रिप्लेस नहीं किया जाएगा, समझा। फिर उसके बाद जो एडॉप्शन था बिल का हुआ, एंटी इंग्लिश राइट्स हो गए कहाँ पे, नॉर्थ इंडिया वाले पार्ट में, ठीक है। अब यहाँ पे वापस एंटी हिंदी राइट्स क्या साउदर्न स्टेट्स में क्या इस वजह से चालू हो गया। तो मेरे ख्याल से इतनी चीज आपको समझ में आ गई होंगी। अब चलो आगे बढ़ते हैं, लास्ट टॉपिक है हमारा आज का।
छोटा ऐसा ही है। अब जो ऑफिशियल लैंग्वेज है स्टेट्स का, अब जैसा अगर बात करूं स्टेट को, स्टेट्स को क्या किया गया, कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या राइट दिया है कि वो अपना ऑफिशियल लैंग्वेज रख सकते हैं रेस्पेक्टिव लेजिस्लेचर में। जैसे अगर बात करूं मराठा में, महाराष्ट्र में मराठी बोली जाती है, गुजरात में गुजराती बोले, तो वहां का ये ऑफिशियल लैंग्वेज क्या बोला जाता है दोस्तों। समझ में आ गया। तो इस तरह से हमने क्या किया, जो पूरा लैंग्वेज था वो हमने क्या देख लिया कि इंडिया में किस तरह के जो लैंग्वेज कॉम्पोजिशन क्या यहाँ पे हमें देखने मिलती है दोस्तों। तो I hope आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। और यहाँ पे आप देखोगे तो एक एक करके हमने सारे जो टॉपिक्स आपको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं और जल्दी हम क्या कवर भी कर लेंगे दोस्तों। लास्ट की कुछ एक एक दो लेक्चर्स और आएंगे, फिर हमारा जो मॉड्यूल होगा पूरा कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको चीजें समझेगी, समझ में आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करो, दोस्तों शेयर करो, ताकि ऐसे और कई सारे वीडियो लेक्चर्स हम आपके लिए लेकर आ सके दोस्तों। Thank you.